तो welcome to your teacher class और आज हम लोग प्रश्नावली 10.3 का क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन बनाएँगे। पिछले वीडियो क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर एट तक बना चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है बच्चों? एक व्यापारी ने एक रुपए के पाँच की दर से सौ नींबू खरीद कर, अब एक रुपए की पाँच की दर मतलब ये हो गया कि एक रुपए में पाँच नींबू, ठीक है? कितने में खरीदा? एक रुपए में पाँच की नींबू के हिसाब से उसने एक हज़ार नींबू खरीद कर, ठीक है, खरीद कर, ठीक है, एक रुपए के चार की दर से बेच दिया। देखिए, एक रुपए में पाँच नींबू के हिसाब से उसने एक हज़ार नींबू खरीदा और एक रुपए की चार की दर से बेच दिया। मतलब एक रुपए में चार नींबू के हिसाब से उस नींबू को, एक हज़ार नींबू को बेच दिया। तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें उसका लाभ प्रतिशत निकालना है। तो चलिए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं। तो चलिए बच्चों, मैंने प्रश्न को यहाँ पर लिख दिया है। एक व्यापारी ने एक रुपए की पांच की दर से एक हजार नींबू खरीद कर एक रुपए के चार की दर से बेच दिया, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर पांच नींबू, ठीक है, पांच नींबू वो कितने रुपए में खरीद रहा है बच्चों? एक रुपए में, ठीक है। पांच नींबू खरीद रहा है बच्चों वो एक रुपए में। तो बच्चों एक नींबू वह खरीदेगा एक एक नियम के हिसाब से एक बटे पांच रुपए में, ठीक है। एक एक नियम के हिसाब से एक नींबू खरीदेगा वह एक बटे पांच रुपए के, पांच रुपए में। तो एक हजार नींबू, एक हजार नींबू कितने में खरीदेगा बच्चों वो? एक बटे पांच गुना एक हजार रुपए में, ठीक है, एक हजार रुपए में। तो पांच दूनी दस यानी दो सौ रुपए। ये कितना हो गया बच्चों? दो सौ रुपए हमारा आ गया, ठीक है। यानी एक हजार नींबू एक रुपए की पांच नींबू के हिसाब से एक हजार नींबू वह दो सौ रुपए में खरीदता है। यानी कि बच्चों क्रय मूल्य, क्रय मूल्य जो है वह निकल गया हमारा दो सौ रुपए, यानी खरीदा ये हमारा निकल गया बच्चों क्रय मूल्य। अब कह रहा है एक, एक रुपए की चार की दर से, ठीक है, एक रुपए की चार की दर से, तो हम लोग इसको निकालते हैं बच्चों। चार नींबू, ठीक है, चार नींबू खरीद रहा है बच्चों वह एक आ, बेच रहा है, ठीक है। अब क्या करना है, वो चार की दर से बेचना है नींबू को। तो चार नींबू वह एक रुपए में बेचता है, तो एक नींबू वह कितने रुपए में बेचेगा? एक बटे चार रुपए में बेचेगा, ठीक है। तो एक हजार नींबू वह एक बटे चार गुना एक हजार रुपए में क्या करेगा बच्चों? बेचेगा, ठीक है। तो चार से यह जो है आपका दो सौ पचास, यानी कि दो सौ पचास रुपए में वह बेचेगा, ठीक है? दो सौ पचास रुपए में वह बेचेगा, यानी कि वह पाँच की दर से नींबू एक रुपए में खरीद कर वह एक हज़ार नींबू दो सौ रुपए में खरीदता है, ठीक है? अब यहाँ पर चार नींबू की दर से एक रुपए के हिसाब से तो एक रुपए में चार नींबू बेचता है, ठीक है? एक रुपए में चार नींबू बेचता है, ठीक है? तो अढ़ाई सौ रुपए में एक हज़ार नींबू वह बेच रहा है। तो एक हज़ार नींबू जब वह बेच रहा है बच्चों तो उसको अढ़ाई सौ रुपए में बेच रहा है। तो यह इसका क्या निकल गया बच्चों? यह निकल गया इसका विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य कितना निकल गया हमारा? दो सौ पचास रुपए, ठीक है? दो सौ में एक हज़ार नींबू खरीदता है और अढ़ाई सौ रुपए में एक हज़ार नींबू को बेच देता है। यानी 200 में खरीद रहा है, अढ़ाई सौ रुपए में बेच रहा है, तो उसे लाभ हो रहा है। कितना हो रहा है बच्चों? लाभ हो रहा है। तो लाभ क्या हो गया? 250 माइनस दो सौ, यानी कि पचास रुपए। उसे कितना लाभ हो गया बच्चों? पचास रुपए का लाभ हो गया। लाभ कितना हुआ? पचास रुपए। अब हमको लाभ को प्रतिशत में निकालना है, ठीक है? तो लाभ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा? लाभ बटे क्रय मूल्य गुना सौ, ये हो गया, ठीक है? लाभ हमारा कितना है बच्चों? पचास। और क्रय मूल्य, क्रय मूल्य हमारा कितना है बच्चों? दो सौ, ठीक है? यहाँ पे देखिए हमने निकाला था क्रय मूल्य क्या है हमारा? दो सौ, ठीक है? तो हम यहाँ लिखेंगे दो सौ गुना सौ, एक शून्य एक शून्य यह कट गया। और पचास जो है दो से कितने बार में कट गया बच्चों? पच्चीस बार में, ठीक है? यह कट गया पच्चीस बार में, यानी यह आ गया पच्चीस प्रतिशत। तो उसे कितना लाभ हुआ बच्चों? लाभ प्रतिशत उसका निकल गया पच्चीस प्रतिशत। चलिए हम लोग आगे दस नंबर क्वेश्चन को बनाते हैं। चलिए बच्चों हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है, एक दुकानदार ने दो साइकिलें ग्यारह सौ रुपए प्रति साइकिल के हिसाब से बेची, ठीक है? एक पर उसे दस प्रतिशत का लाभ एवं दूसरे पर उसे बीस प्रतिशत की हानि हुई। बताइए उसे लाभ हुआ कि नहीं? लाभ या हानि प्रतिशत में ज्ञात कीजिए। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। एक दुकानदार क्या है बच्चों, दो साइकिल को बेचता है और हर साइकिल की कीमत ग्यारह सौ रुपए है, ठीक है? जब एक साइकिल ग्यारह सौ में बेचता है तो उसे दस प्रतिशत का लाभ होता है और जब दूसरी साइकिल ग्यारह सौ रुपए में बेचता है तो उसे बीस प्रतिशत की हानि होती है। तो हमें ज्ञात करना है कि हानि हुई कि उसको लाभ हुआ। तो चलिए हम लोग इस प्रश्न को हल करते हैं।
तो देखिए बच्चों, यहाँ साइकिल का विक्रय मूल्य हमें दिया है, साइकिल का विक्रय मूल्य दिया है। तो एक साइकिल का विक्रय मूल्य जो है बच्चों कह रहा है कि ग्यारह सौ रुपए है, ठीक है। एक साइकिल का विक्रय मूल्य ग्यारह सौ रुपए है, तो दो साइकिल का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा बच्चों, दो गुना ग्यारह सौ रुपए। तो ये कितना हो जाएगा, दो शून्य शून्य, दो शून्य शून्य, दो एक दो, दो एक दो, यानी कि दो हजार दो सौ रुपए, यानी कि बाईस सौ रुपए, ठीक है। तो दो साइकिल का विक्रय मूल्य कितना निकल गया हमारा, बाईस सौ रुपए। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्या करना है बच्चों, साइकिल का हमको क्रय मूल्य निकालना है। साइकिल का विक्रय यानी दोनों साइकिल का विक्रय मूल्य हमने निकाल लिया। अब हमें क्या करना है बच्चों, साइकिल का क्रय मूल्य निकालना है, ठीक है। तो एक साइकिल पे दस प्रतिशत का लाभ है और दूसरा साइकिल बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि है, तो यानी कि हम लोग को अलग अलग साइकिल का क्रय मूल्य जो होगा वो अलग होगा, यानी अलग दोनों साइकिल का क्रय मूल्य अलग अलग होगा और उसे हमें अलग अलग निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर पहले वाले साइकिल का क्रय मूल्य निकालते हैं। तो पहले वाले साइकिल का क्रय मूल्य जो है बच्चों, मैंने कहा था कभी भी सॉल्यूशन को करते समय क्वेश्चन को हमें क्रय मूल्य को कितना मान लेना है बच्चों, सौ रुपए मान लेना है, ठीक है। ये हम लोग पहले वाले साइकिल का निकाल है। तो माना कि साइकिल का क्रय मूल्य सौ रुपए है, ठीक है। तो साइकिल जब बेचता है तो उसे दस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे दस प्रतिशत के लाभ पर प्रथम विक्रय मूल्य, ठीक है। दस प्रतिशत के लाभ पर प्रथम विक्रय मूल्य यानी सौ का जो है दस प्रतिशत कितना होगा बच्चों, दस बटे सौ, सौ और सौ कट गया यानी दस, तो आ, कितना हो गया दस प्रतिशत के लाभ पर प्रथम विक्रय मूल्य। तो सौ रुपए में यह दस रुपया जब हम जोड़ देंगे तो यह एक सौ दस रुपए हो जाएगा इसका प्रथम विक्रय मूल्य, ठीक है। दस प्रतिशत के लाभ पर प्रथम विक्रय मूल्य जो होगा वो सौ प्लस दस होगा। क्यों सौ प्लस दस होगा? कि सौ रुपए का दस प्रतिशत जो होता है वो दस रुपया होता है, जो मैंने आपको यहाँ निकाल के दिखाया है, ठीक है। सौ रुपए का दस प्रतिशत दस रुपया होता है, तो सौ में दस जोड़ दिए, ये हमारा प्रथम विक्रय मूल्य बन गया, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, हम यहाँ पे लिखेंगे जब, ठीक है, क्या लिखेंगे, जब एक सौ दस रुपए विक्रय, ठीक है, विक्रय मूल्य है, जब एक सौ दस रुपए विक्रय मूल्य है तो, ठीक है, तो क्रय मूल्य जो है वह कितना है बच्चों, सौ रुपए। तो विक्रय मूल्य कितना है, सौ रुपए, ठीक है। जब एक रुपए विक्रय मूल्य है तो क्रय मूल्य जो है बच्चों वह कितना है बच्चों, क्रय मूल्य कितना हो गया हमारा, सौ बटे एक सौ दस रुपए, ठीक है। जब यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह सौ रुपए।
जो है विक्रय मूल्य होगा तो क्रय मूल्य जो होगा वह कितना होगा बच्चों? क्रय मूल्य कितना होगा? सौ बटे एक सौ दस गुना ग्यारह सौ, ठीक है, ग्यारह सौ। तो शून्य से यह शून्य कट गया और ग्यारह से एक सौ दस दस बार में गया और यह सौ गुना दस बराबर एक हजार रुपए, ठीक है, एक हजार रुपए, यानी पहले वाले साइकिल का क्रय मूल्य, ठीक है, यानी कि एक साइकिल, एक साइकिल का क्रय मूल्य जो है बच्चों वह एक हजार रुपए है, ठीक है। एक साइकिल का क्रय मूल्य एक हजार रुपए है, किसमें बच्चों? दस प्रतिशत के लाभ पर। अब हम तो देखिए बच्चों हमने एक हजार रुपए क्रय मूल्य निकाला, ठीक है, पहले एक साइकिल का जिसपे दस प्रतिशत का लाभ हुआ, ये हमने ऐकिक निगम से निकाला। मैंने आपको फॉर्मूला कई बार बताया बच्चों, पिछली वीडियो क्लास में ही बताया। क्रय मूल्य का फॉर्मूला होता है विक्रय मूल्य गुना सौ बटे सौ प्लस लाभ प्रतिशत। इस फॉर्मूला में रखकर भी आप क्रय मूल्य निकाल सकते हैं। तो क्रय मूल्य यानी विक्रय मूल्य कितना है बच्चों हमारा? ग्यारह सौ रुपए गुना सौ और सौ प्लस दस प्रतिशत लाभ है तो हम यहाँ दस लिख देंगे, तो यह कितना हो जाएगा बच्चों? ग्यारह सौ गुना सौ बटे एक सौ दस, ठीक है। एक शून्य से यह एक शून्य कट गया और यह इस जो है सौ बार में गया, तो यह कितना हो गया बच्चों? सौ गुना दस बराबर एक हजार रुपए। तो देखिए इस सूत्र से भी हम जो है क्रय मूल्य ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों हम लोग एक साइकिल का क्रय मूल्य तो एक हजार रुपए निकल गया जिसपे दस प्रतिशत का लाभ हुआ। अब क्या करेंगे बच्चों, हम लोग दूसरे साइकिल का क्रय मूल्य निकालेंगे। तो माना कि, ठीक है, हम मान लेंगे बच्चों फिर से, माना कि साइकिल, ठीक है, माना कि साइकिल का क्रय मूल्य कितना है बच्चों? सौ रुपए है। माना कि साइकिल का क्रय मूल्य सौ रुपए है, ठीक है। तो बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत की हानि हुई है दूसरा साइकिल बेचने पे, तो बीस प्रतिशत की हानि पर प्रथम, ठीक है, बीस प्रतिशत की हानि पर प्रथम जो है हमारा विक्रय मूल्य क्या होगा? विक्रय मूल्य जो होगा यानी कि बीस प्रतिशत की हानि, यानी सौ का अगर बीस प्रतिशत निकालिएगा बच्चों आप, सौ का बीस प्रतिशत, तो देखिए सौ गुना बीस बटे सौ, ठीक है, सौ का बीस प्रतिशत, सौ गुना बीस बटे सौ, तो आ जाएगा बीस, ठीक है, आ जाएगा बीस। तो सौ में से क्या करेंगे बच्चों हम लोग, बीस को माइनस कर देंगे, तो यह हो जाएगा हमारा अस्सी रुपए। कितना हो गया बच्चों? यह हमारा हो गया अस्सी रुपए, ठीक है? सौ का बीस प्रतिशत कितना होता है? बीस होता है। तो सौ में से हम बीस माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? अस्सी रुपए, क्योंकि बीस प्रतिशत की हानि हुई है तो हम उसको घटाएँगे, ठीक है? अब क्या करेंगे बच्चों? हम यहाँ पे लिखेंगे ऐकिक नियम से, जब अस्सी रुपए, जब अस्सी रुपए विक्रय मूल्य है तो ठीक है, तो क्या हो गया बच्चों? तो क्रय मूल्य जो है बच्चों वह है सौ रुपए, ठीक है। तो जब एक रुपए विक्रय मूल्य है तो क्रय मूल्य कितना हो गया बच्चों हमारा? क्रय मूल्य कितना है? सौ बटे अस्सी रुपए, ठीक है। जब ग्यारह सौ रुपए विक्रय मूल्य है तो तो क्या हो गया बच्चों? तो क्रय मूल्य जो है वह हो जाएगा बच्चों सौ बटे अस्सी गुना ग्यारह सौ, सौ बटे अस्सी गुना ग्यारह सौ। अब हम लोग इसको काटने का कोशिश करेंगे, हल करेंगे। तो एक शून्य से या एक शून्य कट जाएगा, ठीक है, एक शून्य से या एक शून्य कट गया, ठीक है। ये आठ जो है दो से चार बार में कटा और यह पचास बार में कटा, फिर यह चार दो से दो बार में कटा और यह पच्चीस बार में कटा, फिर यह दो से एक सौ दस जो है वह पचपन बार में कटा, ठीक है, पचपन बार में कटा। तो कितना हो गया बच्चों ये पच्चीस गुना पचपन, पच्चीस गुना पचपन जो है वह कितना हो जाता है बच्चों? एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए, ठीक है, एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए। तो बीस प्रतिशत की हानि पर साइकिल का, बीस प्रतिशत की हानि पर साइकिल का क्रय मूल्य जो है वो बच्चों कितना हो गया? एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए, एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए, ठीक है। जब आप इसको 25 में 55 का गुना करेंगे तो एक हजार तीन सौ पचहत्तर आएगा, पचहत्तर रुपए। तो पहले वाले साइकिल का जब 10 प्रतिशत का लाभ हो रहा है तो साइकिल का क्रय मूल्य एक हजार रुपया है, और जब 20 प्रतिशत की हानि हो रही है, 20 प्रतिशत की हानि हो रही है तो साइकिल का क्रय मूल्य एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए, ठीक है। यह जो एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए है बच्चों, यह जो है क्रय मूल्य जो हमने यह निकाला है साइकिल का, इस वाले सूत्र में भी आप रखकर निकाल सकते हैं। इसमें क्या हो जाता है, माइनस लाभ, माइनस यहाँ पे प्लस की जगह माइनस और लाभ की जगह हानि प्रतिशत, ठीक है। इसको भी हम लोग हल करके देखते हैं। तो चलिए बच्चों हम लोग इसको सूत्र से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुना सौ बटे सौ माइनस हानि प्रतिशत में। तो विक्रय मूल्य कितना दिया है बच्चों, ग्यारह सौ रुपया दिया है, गुना सौ बटे सौ माइनस कितना हानि है प्रतिशत में, बीस, ठीक है। फिर इसको हल करेंगे, ग्यारह सौ गुना सौ बटे हो गया नीचे हमारा अस्सी, ठीक है। तो एक शून्य से हमारा यह एक शून्य कट गया, आठ जो है वह चार बार में दो से कटा और यह जो है वह पचास बार में कटा, और दो से चार दो बार में कटा और पचास पच्चीस बार में कटा, दो से यह जो है बच्चों पचपन बार में कटा, ठीक है। तो पचपन गुना पच्चीस कितना हो गया बच्चों, एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए। ये क्या निकल गया बच्चों हमारा क्रय मूल्य। कौन सा निकला क्रय मूल्य बच्चों हमारा? यह क्रय मूल्य हमारा निकला दूसरे वाले साइकिल का, ठीक है, दूसरे वाले साइकिल का। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ, दिक्कत हो रहा है देखने में, ठीक है। तो ये हमारा निकल गया ऐसे हमारा दूसरे वाले साइकिल का क्रय मूल्य। अब देखिए बच्चों, पहले वाले साइकिल का क्रय मूल्य जो है, पहले वाले साइकिल का क्रय मूल्य जो है बच्चों एक हजार रुपए है और दूसरे वाले साइकिल का क्रय मूल्य कितना है बच्चों, एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, इन दोनों को क्या करना है बच्चों, हमें जोड़ देना है। तो पांच का यह हो जाएगा पांच, सात का सात, तीन का तीन और एक एक दो, यानी दो हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए हमारा जो है दोनों साइकिल का क्रय मूल्य निकल गया, ठीक है, दोनों साइकिल का क्रय मूल्य निकल गया। अब देखिए बच्चों, दोनों साइकिल का क्रय मूल्य दो हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए में, ठीक है, और विक्रय जो हमारा विक्रय मूल्य था बच्चों, जो हमारा विक्रय मूल्य था दोनों साइकिल का था, वह था बाईस सौ रुपए। वह था कितना बच्चों, बाईस सौ रुपए, ठीक है, वह कितना था, बाईस सौ रुपए। यानी कि दो हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए में वे खरीदता है और बाईस सौ रुपए में बेचता है, यानी वो कम रुपए में बेचता है, तो उसको क्या हुआ बच्चों, हानि हुआ, ठीक है। क्या हुआ बच्चों, उसको हानि हुआ। तो हानि बराबर दो हजार तीन सौ पचहत्तर माइनस बाईस सौ, ठीक है, दो हजार तीन सौ पचहत्तर माइनस बाईस सौ। तो हम इसको माइनस करके देखते हैं, दो हजार तीन सौ पचहत्तर बटे बाईस सौ, तो पांच का पांच, सात का सात, तीन में से दो गया एक और ये एक सौ पचहत्तर, यानी कि एक सौ पचहत्तर रुपए की क्या हुई बच्चों, हानि हुई। एक सौ पचहत्तर रुपए की क्या हो गया बच्चों, उसको हानि हुआ, ठीक है। तो बच्चों हमारा क्रय मूल्य जो है वो दो हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए साइकिल का निकल गया, ठीक है। और हमें कितने का हानि हुआ है बच्चों, अभी हम लोगों ने कैलकुलेट किया, हानि हमारा कितना निकल गया बच्चों, एक सौ पचहत्तर रुपए की क्या हुई बच्चों, हानि हुई। तो हानि प्रतिशत का यह सूत्र है, इसमें हम लोग इसको रखेंगे हानि प्रतिशत। तो हानि प्रतिशत बराबर एक सौ पचहत्तर बटे क्रय मूल्य कितना है बच्चों हमारा, दो हजार तीन सौ पचहत्तर गुना सौ। अब हम लोग इसको हल करेंगे। तो ये पांच से काटेंगे बच्चों, तो ये पांच से काटेंगे तो ये चार सौ पचहत्तर में कटेगा और एक सौ पचहत्तर पांच से पैंतीस बार में कटेगा, ठीक है।
फिर हम लोग पांच से काटेंगे पैंतीस को तो सात बार में कटेगा और चार सौ पचहत्तर जो है बच्चों वह आपका पंचानवे बार में कटेगा, ठीक है। फिर ऊपर सौ है, नीचे पचानवे, फिर हम लोग इसको पांच से काटते हैं तो पांच से काटेंगे तो यह उन्नीस बार में, पंचानवे उन्नीस बार में कटेगा और यह हमारा पांच दस ये बीस बार में कटेगा, ठीक है। तो कितना आ गया बच्चों, सात गुना बीस बटे उन्नीस, सात गुना बीस बटे उन्नीस, तो यह कितना हो गया, सात शून्य शून्य सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस बटे उन्नीस, ठीक है, एक सौ चालीस बटे उन्नीस प्रतिशत की क्या हुई बच्चों, हानि हुई। अब हम लोग क्या है बच्चों, एक सौ चालीस को उन्नीस से हम लोग कर सकते हैं, एक सौ चालीस को हम लोग उन्नीस से भाग देंगे तो एक सौ चालीस को हम लोग उन्नीस से भाग देंगे बच्चों तो उन्नीस सत्ते जो है वह एक सौ तैंतीस आएगा, दस में से तीन गया सात और यह कट गया, यानी सात होल सात बटे उन्नीस, ठीक है। तो यह जाएगा सात, सात बटे उन्नीस प्रतिशत की क्या हुई बच्चों, प्रतिशत की क्या हुई, हानि हुई, ठीक है। तो अगले वीडियो क्लास में हम लोग टेन पॉइंट फोर प्रश्नावली को करेंगे।